Hello everyone, welcome to Logical Education. I am Raksha Raghuvanshi और इस लेक्चर में हम निशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो हमारा M P P S C Vyapam के सभी एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, जैसे कि M P S I, constable. तो अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इम्पॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर ये हमारी योजनाओं की सीरीज़ है, जिसमें आज की योजना है मध्य प्रदेश निशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना। निशुल्क पाठ्य पुस्तक नाम से ही समझ आ रहा है कि फ्री में बुक्स दी जाएंगी, ठीक है। अब किन किन स्टूडेंट्स को ये बुक्स मिलेंगी और किस क्लास से किस किस क्लास तक मिलेंगी, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहली बात तो इस योजना का उद्देश्य क्या है और ये कब बनाई गई है, इसके बारे में आप मुझे कमेंट करके बताइए। लास्ट में वीडियो के मैं इसका आंसर आपको दूंगी, ठीक है। योजना का क्या उद्देश्य है, तो मध्य प्रदेश राज्य की योजना है पहली चीज़ तो ये तो आपको पता होना चाहिए, मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स ये उनको ही लाभ मिलेगा, ठीक है। तो मध्य प्रदेश राज्य के बच्चों को मुफ्त में पाठ्य पुस्तक प्रदान करने की योजना है ये, ठीक है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने बनाई है। मध्य प्रदेश के जो बच्चे होंगे, इस जो गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे पढ़ रहे होंगे, उनके लिए फ्री में बुक्स प्रोवाइड की जाएंगी। जो बच्चे चुने गए होंगे उनको ये सुविधा मिलेगी, चयनित छात्रों को ये सुविधा मिलेगी। यह योजना जो है वो गरीब छात्रों को उनकी उच्च शिक्षा के सपने को पूरा करने में मदद करेगी। ये जो बुक्स हैं वो दी जाएंगी नाइन्थ टू ट्वेल्थ, ठीक है, नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए हैं ये बुक्स। योजना के माध्यम से सरकार स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाना चाहती है। ऑब्वियसली बच्चों के पास बुक्स प्रोवाइड नहीं कर पाते, जो गरीब छात्र हैं तो उनके पेरेंट्स बुक्स उनको नहीं दिला पाते, तो वो पढ़ नहीं पाते हैं। तो इस तरह से स्कूली शिक्षा में गुणवत्ता आएगी, बच्चों के पास बुक्स होंगी, बुक्स होंगी तो स्कूल भी आएंगे, पढ़ेंगे भी, तो ये एक फ़ायदा होगा। यदि ज़्यादा से ज़्यादा छात्र अपनी शिक्षा पूरी करते हैं तो इससे बाजार में रोजगार भी बढ़ेगा और साथ ही साथ राज्य की आर्थिक प्रगति भी होगी। ऑब्वियस है, ठीक है, जितना अच्छा एजुकेशन होगा उतना ज़्यादा रोजगार मिलेगा, ठीक है, उतनी ज़्यादा आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी, ठीक है। ओके, एजुकेशन रेशियो भी बढ़ेगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं विशेषताएं। इस योजना की विशेषताएं क्या हैं, क्या क्या फीचर्स हैं इसके। निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें निःशुल्क मिलेंगी, फ्री में मिलेंगी, तो बच्चों को मुफ्त में उनके विषय से जुड़ी सारी जो पुस्तक होंगी वो मिलेंगी, ठीक है। केवल सरकारी स्कूल के बच्चों को ही ये मिलेंगी, ठीक है, और उनमें से भी चयन करके कुछ बच्चों को दी जाएंगी, ठीक है, जो गरीब छात्र हैं और छात्राएं हैं। तो ये पुस्तक स्कूल बुक कमीशन द्वारा प्रदान की जाएंगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कौन देगा? स्कूल बुक कमीशन इन बुक्स को प्रोवाइड करेगा।
शिक्षा और साक्षरता दर का विकास होगा इससे, तो मध्य प्रदेश का ओवरऑल जो शिक्षा का स्तर है उसमें वृद्धि होगी। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे स्कूल आएंगे, अगर उनके पास बुक्स हैं तो वो बुक्स मतलब उनको बुक्स नहीं खरीदनी पड़ेंगी, तो पेरेंट्स उनको स्कूल आने से मना नहीं करेंगे, तो स्कूल भी आएंगे इससे और पढ़ेंगे भी, तो साक्षरता दर में विकास होगा, ठीक है, लॉन्ग टर्म में। ओके, स्कूल छोड़ने वाले बच्चों की संख्या में भी कमी होगी। काफ़ी सारे बच्चे बुक्स ना होने की वजह से भी स्कूल छोड़ देते हैं, तो उनको बुक्स दी जा रही हैं, नियमित रूप से स्कूल आने में प्रोत्साहित करेंगी वो, और बच्चों की स्कूल ना आने की जो संख्या है, स्कूल छोड़ने की संख्या, उसमें कमी होगी, ठीक है। अंग्रेजी माध्यम के लिए आवंटित पुस्तकें, अब हिंदी माध्यम के लिए अगर हम बात करें तो उसमें चौंतीस पुस्तकें प्रदान की जाएंगी, सरकारी स्कूल के बच्चों को दी जाएंगी चौंतीस। इंग्लिश मीडियम के लिए अड़तालीस पाठ्य पुस्तकें प्रदान की जाएंगी, ठीक है। अंग्रेजी माध्यम में जो सरकारी स्कूल हैं उन बच्चों को अड़तालीस पाठ्य पुस्तक प्रदान की जाएंगी। हिंदी के लिए चौंतीस पुस्तकें हैं और उर्दू के लिए जो है, जो उर्दू माध्यम में पढ़ रहे हैं बच्चे, उनको आठ पाठ्य पुस्तकें प्रदान की जाएंगी, मतलब एट सब्जेक्ट्स की बुक प्रोवाइड की जाएंगी। यहाँ पे चौंतीस और यहाँ पे अड़तालीस, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं योजना के लिए क्या योग्यता है, क्या एलिजिबिलिटी है, किस किस को मिलेंगी। चयनित छात्र बोला तो मध्य प्रदेश का निवासी होना चाहिए वो स्टूडेंट, मध्य प्रदेश के स्कूल में मिल रहा है, मध्य प्रदेश का निवासी होना चाहिए। दूसरी चीज़, सरकारी स्कूल में पढ़ाई करने वाले बच्चे होने चाहिए, प्राइवेट में नहीं होंगे, ठीक है। तीसरी चीज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चे होंगे, मतलब कि ये योजना जो है वो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूल के बच्चों के लिए है, इसीलिए इसमें नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की बीच के बच्चे होने चाहिए, ठीक है। तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चे, ओके। अब यहाँ पे आप इस तरह से भी आ सकता है, सेकेंडरी हायर सेकेंडरी के बच्चे और नाइन्थ से ट्वेल्थ भी आ सकते हैं। आवेदन कौन कौन कर सकते हैं और क्या कौन कौन कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी आपने देख ली। अब उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स। एक तो आप मध्य प्रदेश के हैं, ठीक है, तो आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास। दूसरी चीज़ आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है। तीसरी चीज़ ये आइडेंटिटी कार्ड, हर चीज़ में ज़रूरत होती है आजकल आधार कार्ड की, तो ये तो आप बाय डिफ़ॉल्ट लगा ही सकते हैं आंसर। और आपका आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए, स्कूल का प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। इस प्रमाण पत्र में स्कूल का नाम होना चाहिए, स्कूल का पता होना चाहिए और जो स्टूडेंट अभी पढ़ रहा है वो किस क्लास में है, ये सब चीज़ होनी चाहिए। मतलब स्कूल कहाँ पे है, कौन सा स्कूल है और आप अभी किस क्लास में है, वो चीज़ होगी। आपका आधार कार्ड होगा और आपका आवासीय प्रमाण पत्र, मतलब कि आप रह रहे हैं वहाँ पे, ठीक है, ये चीज़ें डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। इसके अलावा योजना के लिए आवेदन फॉर्म, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कहाँ मिलेगा आपको, तो वो ऑफलाइन ही होगा, ठीक है, ऑफलाइन माध्यम से ही आवेदन किया जाएगा। जो स्टूडेंट हैं वो मध्य प्रदेश सरकार के हायर एजुकेशन विभाग के तहत आने वाले टेक्स्ट बुक कॉरपोरेशन या पाठ्य पुस्तक निगम के कार्यालय में जाकर संपर्क कर सकते हैं। मतलब कि स्टूडेंट कहाँ जाएगा? हायर सेकेंडरी हायर एजुकेशन विभाग, ठीक है, सॉरी हायर एजुकेशन विभाग, ठीक है, उसके तहत आने वाला जो टेक्स्ट बुक कॉरपोरेशन है, ठीक है, टेक्स्ट बुक कॉरपोरेशन या पाठ्य पुस्तक निगम, एक ही बात है, तो पाठ्य पुस्तक निगम के कार्यालय में जाएगा, ऑफिस में जाएगा और वहाँ पे संपर्क कर लेगा और वहाँ पे उसको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा और उसको भर देगा तो आवेदन हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इस ये जो स्कीम है इसके बारे में सब कुछ पढ़ लिया आपने, अब ये हाईलाइट्स देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट है इसमें, योजना का नाम क्या है? तो निशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना, कहाँ की है? मध्य प्रदेश की है, ठीक है, मध्य प्रदेश निशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना। कब लॉन्च की गई इस स्कीम को? तो लॉन्च किया गया जून दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह की ये योजना है। इसकी शुरुआत किसने की? मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने, ठीक है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने दो हज़ार सत्रह में। योजना में किस किस को लाभ मिलेगा? तो सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्तर के बच्चे हैं उनको मिलेगा, या फिर आप बोल सकते हो नाइन से ट्वेल्थ तक के बच्चे, नाइन से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स को मिलेगा। योजना की देखरेख या सुपरवाइज कौन करेगा? तो ये इस विभाग के अंतर्गत आएगी, मध्य प्रदेश महिला और बाल विकास विभाग, महिला और बाल विकास विभाग, ठीक है, इसके अंतर्गत आएगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। योजना का क्षेत्र, स्कीम का सेक्टर क्या है? तो शिक्षा है, ये तो आप आसानी से बता सकते हैं। निःशुल्क पाठ्य पुस्तक नाम से समझ आ रहा है कि ये पाठ्य पुस्तक मतलब कि पढ़ने के लिए बुक्स की बात हो रही है, तो बुक्स तो शिक्षा विभाग के अंतर्गत ही आता है, मतलब शिक्षा की बात हो रही है, ठीक है। और ये आता है महिला और बाल विकास विभाग के अंतर्गत, ठीक है, इसका सुपरवाइज करेगा महिला और बाल विकास विभाग, ओके, ठीक है। दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट हुई थी, किसने की थी? शिवराज सिंह चौहान जी ने, ओके। अब ये हमने योजना के बारे में सारा पढ़ लिया। अब इसके लाभार्थी कौन कौन है, किसको इसका लाभ मिलेगा, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। प्लस निःशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना किस विभाग के अंतर्गत आती है। अगर आपने वीडियो को अच्छे देखा है तो आप इनके आंसर आसानी से दे सकते हैं। तो इसके आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो के अपडेट्स आपके पास आ जाए। Thank you so much, thanks for watching.